नमस्कार, idtv indradhanush के विशेष सेगमेंट झारखंड की जाति और जनजाति में आपका स्वागत है। आज हम आपको लेकर चलेंगे झारखंड के एक ऐसे जाति समुदाय के बीच जो पीढ़ियों से प्राकृतिक के साथ अपना गहरा संबंध बनाए हुए हैं। ये है भुइयां जाति। भुइयां शब्द का अर्थ है भूमि के लोग और इनका जीवन, संस्कृति और पहचान गहराई से जुड़ी है धरती और खेतीबाड़ी से। झारखंड के विभिन्न जिलों जैसे पलामू, गढ़वा, चतरा और हजारीबाग में बसे इस समुदाय की जड़ें बेहद पुरानी है। भुइयां न केवल झारखंड बल्कि पड़ोसी राज्यों बिहार, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में भी पाए जाते हैं। इनके नाम का संबंध भू यानी भूमि से है, जो इनकी कृषि पर आधारित जीवन शैली और धरती माँ के प्रति श्रद्धा को दर्शाता है। भुइयां जाति मुख्य रूप से हिंदी और क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग करती है, लेकिन इनके बीच एक स्थानीय बोली भुइयाड़ी भी बोली जाती है। भाषा ही नहीं, इनकी वेशभूषा भी उनके पारंपरिक और सरल जीवन का प्रतीक है। पुरुष आमतौर पर लुंगी और धोती पहनते हैं, जबकि महिलाएं साड़ी का प्रयोग करती हैं। धार्मिक आस्थाओं में भुइयां जाति प्राकृतिक पूजक है। धरती माता, सिंगबोंगा जैसे देवताओं की पूजा इनके जीवन का अभिन्न हिस्सा है। इनके सबसे बड़े त्योहारों में सरहुल और कर्मा प्रमुख है, जो धरती और फसलों के लिए कृतज्ञता प्रकट करते हैं। सरहुल वसंत ऋतु का त्योहार है, जब पेड़ पौधे फिर से हरे भरे होते हैं और कर्मा पर्व में करम देवता की पूजा की जाती है। इन अवसरों पर सामूहिक नृत्य और संगीत का आयोजन होता है, जो इनके सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन को जीवंत बनाए रखता है। पारिवारिक और सामाजिक संरचना। भुइयां जाति के सामाजिक ढांचे में परिवार की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। यहाँ सामान्यतः एकल परिवार पाए जाते हैं, हालांकि संयुक्त परिवार भी आम है। पितृसत्तात्मक व्यवस्था के अंतर्गत परिवार का नेतृत्व पुरुष करते हैं और संपत्ति का उत्तराधिकार भी पुरुषों के माध्यम से होता है। इनके विवाह संबंधी नियमों में गोत्र महत्वपूर्ण होते हैं। समगोत्रीय विवाह अर्जित है और शादी में वधु मूल्य या देउल दिया जाता है। भुइयां समाज में परंपरागत पंचायती व्यवस्था आज भी कायम है। गांव के विवाद और सामाजिक समस्याओं का समाधान पंचायत के माध्यम से किया जाता है। पंचायत का मुखिया मांझी और धार्मिक मामलों के मुखिया पाहन होते हैं। पाहन धार्मिक अनुष्ठानों का संचालन करते हैं, जबकि मांझी प्रशासनिक निर्णयों में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। इनका आवास भी इनके पारंपरिक जीवन का हिस्सा है। मिट्टी और खपड़ैल से बने इनके घर पर्यावरण के अनुकूल होते हैं। बांस और टाइलों से बनी छतें इन्हें मौसम की मार से बचाती है। हर घर में एक मुख्य कक्ष होता है जिसे ओड़ा कहा जाता है, जहां घर के लोग अनाज और महत्वपूर्ण वस्तुएं रखते हैं। भुइयां जाति का मुख्य व्यवसाय कृषि है। धान, मड़ुआ, मकई और दलहन जैसी फसलों की खेती उनके जीवन का आधार है। इसके अलावा ये लोग मजदूरी भी करते हैं और कई परिवार पशुपालन में भी लगे हुए हैं। हालांकि अब आधुनिक जीवन की ओर कदम बढ़ाते हुए कई भुइयां लोग अन्य व्यवसायों में भी जा रहे हैं।
लेकिन कृषि उनकी आजीविका का प्रमुख स्रोत है। उत्सवों की बात करें तो भुइयां जाति का जीवन इनके त्योहारों से रंगीन हो जाता है। इनके कर्मा और सरहुल त्योहार विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, जहां सामूहिक नृत्य, गीत और पूजा का आयोजन होता है। कर्मा नृत्य तो खास तौर पर इस जाति की पहचान है, जिसमें पुरुष और महिलाएं मिलकर नृत्य करते हैं और ये फसल के त्योहार के रूप में मनाया जाता है। भुइयां जाति के लोग खुद को माता सबरी से जोड़ते हैं। उनका मानना है कि माता सबरी जिनके जूठे बेर श्री राम ने खाए थे, वे भुइयां थी। भुइयां जाति के लोग हर साल जेठ महीने में तुलसी वीर की पूजा करते हैं। तुलसी वीर भुइयां समाज के कुल देवता हैं। पूजा के दौरान लोग एक दिन पहले से ही गांव में भ्रमण करते हैं और भिक्षाटन करते हैं। इसके बाद वे सभी घरों से रुपया, पैसा, चावल, दाल मांगकर दूसरे दिन सुअर को बलि देते हैं। लोगों का मानना है कि इस पूजा के दौरान उनमें इतनी शक्ति आती है कि वे कुछ भी कर सकते हैं। साथ ही वे ये भी मानते हैं कि तुलसी वीर उनकी जाति की रक्षा करते हैं। भुइयां समाज के कई नेता झारखंड और आसपास के प्रदेशों की राजनीति में सक्रिय हैं। दुलाल भुइयां समाज के प्रमुख राजनीतिक नेताओं में से एक हैं। दुलाल भुइयां झारखंड अलग राज्य आंदोलन में भी सक्रिय रहे हैं। वे लगातार तीन बार जेएमएम की टिकट पर जुगसलाई से विधायक रहे और राज्य सरकार में मंत्री भी रहे। इनके अलावा राजद नेता ममता भुइयां, जो हाल ही में लोकसभा का चुनाव लड़ी थी। अगर हम पड़ोसी राज्य बिहार की बात करें तो वहां भी भुइयां समुदाय के लोग रहते हैं, जो मुसहर नाम से जाने जाते हैं। वहां उनके सबसे बड़े नेता जीतन राम मांझी हैं, जो वर्तमान में केंद्र में मंत्री हैं और पूर्व में बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वर्तमान में भुइयां समाज की सबसे बड़ी मांग है उन्हें अनुसूचित जनजाति में शामिल करना। भुइयां समाज लंबे अरसे से खुद को अनुसूचित जाति की लिस्ट से हटाकर अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग कर रहा है। उनका कहना है कि भुइयां जाति उन्नीस सौ बावन तक एसटी कैटेगरी में आती थी, बाद में उन्हें एसटी की सूची से निकालकर जनरल में डाल दिया गया। हालांकि बाद में काफी संघर्ष के बाद वर्ष 1976 में इस जाति को अनुसूचित जाति की सूची में शामिल किया गया और इस जाति के लोग ये मांग कर रहे हैं कि इनके रीति रिवाज, रहन सहन जनजातीय समुदायों से मिलता है, इसलिए इन्हें भी एसटी की लिस्ट में शामिल करना चाहिए। भुइयां जनजाति की यात्रा प्रकृति से जुड़ी हुई है। उनके रीति रिवाज, परंपराएं और जीवन शैली आज भी झारखंड की समृद्ध सांस्कृतिक धरोहर का हिस्सा है। भुइयां जनजाति का संघर्ष, उनके उत्सव, उनकी धार्मिक आस्थाएं और सामुदायिक जीवन उन्हें एक अद्वितीय पहचान देते हैं। दर्शकों, आज हमने आपका परिचय भुइयां जाति से कराया। यदि आप किसी खास जाति या जनजाति के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें जरूर बताएं और जुड़े रहें idtv indradhanush के साथ। धन्यवाद।